मूलांक यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, हमें आपकी डेट को सिर्फ सिंगल डिजिट में लाना है। जैसे अगर आपका बर्थडे 26 अगस्त को हुआ, बाकी सारी चीज़ें भूल जाइए, 26 तारीख को हुआ, 26 यानी कि 2 प्लस 6 8, सिंगल डिजिट में ले आए। 18 है तो 9 हो गया, 27 है तो 9 हो गया, 12 है तो 3 हो गया, 3 है तो 3 ही रह गया। इस तरीके से सिंगल डिजिट में सिर्फ डेट को लेकर आइए। अब आपको 1 से लेकर 9 तक आपके पर्स का लकी कलर क्या होना चाहिए ये बताती हूँ, ताकि आपका पर्स नोटों को आकर्षित करे। मूलांक 1 वाले लोगों के लिए आपके लिए चमकीले सफ़ेद रंग के पर्स लकी हो सकते हैं। साथ ही आपको आपके पर्स या हैंडबैग में एक पीतल का सिक्का रखना फ़ायदेमंद होगा। मूलांक 2 वाले लोगों के लिए नीले रंग के पर्स खास होते हैं। इसके साथ ही कई फ़ायदे पाने के लिए आपको पर्स या हैंडबैग में एक मोर का चित्र रखना चाहिए। मूलांक 3 वाले लोगों को अपने लिए नीले या नारंगी रंग के पर्स रखना अच्छा साबित होगा। साथ ही अगर आप पर्स या हैंडबैग में एक पीतल का सिक्का भी रखेंगे तो शुभ होगा। आपका मूलांक 4 होने पर आप भूरे रंग के पर्स को रख सकते हैं। साथ ही अपने पर्स या हैंडबैग में आप घर की चुटकी भर मिट्टी भी रखिए, इससे लाभ होगा। मूलांक 5 है आपका तो आपके लिए लाल रंग का पर्स बहुत अच्छा साबित होगा। साथ ही गुड लक के लिए आप रेड पर्स या हैंडबैग में तांबे का सिक्का भी रख सकते हैं। मूलांक 6 है आपका तो आप हरे रंग का पर्स रखें, बहुत बढ़िया रहेगा। इसके साथ पर्स या हैंडबैग में मनी प्लांट का एक बेल का पत्ता रखा जाए, अच्छा रहेगा। मूलांक 7 है आपका तो आप मल्टी कलर का पर्स रखें, ब्लैक एंड वाइट भी रख सकते हैं, ये अच्छा रहेगा। साथ ही अगर आप मल्टी कलर पर्स या हैंडबैग में मछली की फ़ोटो रखें तो फ़ायदा होगा। मूलांक 8 है आपका तो आपके लिए वाइट पर्स लकी माने जाते हैं। साथ ही अगर आप सुबह के फल पाने के लिए सफ़ेद पर्स या हैंडबैग में एक चांदी का सिक्का रखें तो बहुत बढ़िया है। मूलांक 9 है आपका तो आप लोगों के लिए पीले या मेहंदी कलर के पर्स अच्छे होंगे। साथ ही धन लाभ के लिए पर्स या हैंडबैग में एक गोल्डन फाइल का तिकोना टुकड़ा आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा।